आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Pal Pal News के न्यूज़ रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें जो हैं वो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान के ऊपर टिकी हुई हैं और वहीं अगर बात की जाए तो पूरी दुनिया इस वक्त पाकिस्तान के इस्लामाबाद में मौजूद है, क्योंकि ओआईसी की 48वें सत्र की बैठक इस्लामाबाद में चल रही है, जिसके चलते पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं। और किन मसलों पर ओआईसी में चर्चा की जाएगी उसकी कल के सत्र के दौरान जो पहले दौर की बैठक हुई उसमें साफ तौर पर कश्मीर और फिलिस्तीन के मुद्दे पर जोर दिया गया और साथ ही साथ यूएन के जरिए यूक्रेन के मसले को भी उठाया गया। तो वहीं ओआईसी के तमाम देशों ने कश्मीर मुद्दे पर खुल करके अपनी बयानबाजी की है। जैसे कि कल ही मैंने ओआईसी के दौरान इमरान खान ने क्या कुछ कहा था उनकी तस्वीरों को सामने रख दिया था, जिसमें उन्होंने डेढ़ अरब मुसलमानों को फिलिस्तीन और कश्मीर को लेकर के एकजुट होने की अपील की थी और साथ ही साथ ओआईसी के तमाम मुस्लिम देशों को भी फटकार लगाई थी जो फिलिस्तीन और कश्मीर के मुद्दे को अभी तक हल नहीं कर पाए हैं, जिसके चलते ये साफ तौर पर समझा जा सकता है कि एक बड़ा प्रेशर भारत सरकार पर अब पड़ने वाला है, क्योंकि इसमें ओआईसी की मीटिंग में भारत के सबसे बड़े दो दुश्मन देश, एक पाकिस्तान और चीन, ओआईसी की बैठक में मौजूद रहा। और जब चीन का हस्तक्षेप ओआईसी की मीटिंग में हो चुका है तो इसका अंदाजा लगाया जा सकता है कि किस तरीके से प्रेशर अब मोदी हुकूमत को इंटरनेशनल लेवल पर कश्मीर के मुद्दे पर झेलना पड़ेगा। कल इमरान खान की बातों को आपके सामने रखा और सऊदी अरब ने भी खुले तौर पर अल्टीमेटम दे दिया है कि कश्मीर से 370 और 35A समाप्त करना मंजूर नहीं, जब तक ये समाप्त नहीं होगा ये चीजें हमें मंजूर नहीं है। आपको बता दें कि किन किन लोगों ने क्या कुछ कहा है, एक बार इस रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। आपको बता दें कि पिछले दो सालों की कुछ घटनाओं पर नजर डालें तो आज की तस्वीर साफ नजर आ जाएगी। इन दो सालों में दुनिया 180 डिग्री पर घूम चुकी है।
एक समय की अकेली सुपर पावर अमेरिका को अब अनेक देश घास तक नहीं डाल रहे हैं। सऊदी अरब और यूएई के प्रमुखों ने अमेरिकी राष्ट्रपति के फोन को रिसीव करना भी गवारा नहीं किया है। क्या कोई सोच सकता था कि अमेरिका का राष्ट्रपति किसी देश के प्रमुख को फोन करे और वो बात करने से इनकार कर दे, मगर ये हो गया है। इतिहास में दर्ज होने वाली ये घटना दुनिया में आए बड़े बदलावों को दर्शाती हुई नजर आ रही है। दो साल पहले पाकिस्तान और सऊदी अरब के संबंध बेहद खराब थे। सऊदी अरब ने पाकिस्तान से अपना कर्ज इस तरह से मांगा था कि कहीं से लाओ हमारा पैसा दो। तुर्की और सऊदी अरब के बीच जमाल खाशोगी की हत्या के बाद रिश्ते ऐसे बिगड़े थे कि दोनों देश एक दूसरे को दुश्मन की नजर से देखने लगे थे। सऊदी अरब ने कतर पर हमला करने की नीयत से सेना भेजकर घेराबंदी करना चाहिए तो तुर्की और ईरान कतर के पक्ष में खुलकर सामने आ गए थे। तब सऊदी अरब को अपनी योजना रोकनी पड़ी थी। सऊदी क्राउन प्रिंस ने रूस और चीन को आंखें दिखा दी थी और रूस की मांग को सऊदी क्राउन प्रिंस ने मानने से साफ तौर पर इनकार कर दिया था। मगर आज के समय सऊदी अरब ने पूरी दुनिया की राजनीति को ही बदल कर रख दिया है। सऊदी क्राउन प्रिंस जिस समय एक के बाद एक गलतियां किए जा रहे थे, ऐसे में सत्ता की बागडोर सऊदी किंग ने अपने हाथों में ले ली थी। उन्होंने तत्काल तुर्की पाकिस्तान के मामलात सुधारे, पाकिस्तान की मदद से चीन से गुप्त वार्ता कर अपने संबंधों को सही किया। कतर, तुर्की और पाकिस्तान की मदद से किंग ने ईरान के साथ अपने देश के बिगड़े ताल्लुकात को पटरी पर लाने के लिए इराक में वार्ता शुरू कर दी। इस तरह से सऊदी किंग ने सऊदी अरब के रिश्ते सभी देशों से सुधारे। उधर इस बीच सऊदी अरब ने अपने आप को अमेरिका के प्रभाव से आजाद करने की योजना पर काम करना शुरू कर दिया। आज सऊदी अरब रूस और चीन के ग्रुप में शामिल हो चुका है। अमेरिकी राष्ट्रपति की कॉल जिस समय सऊदी अरब और यूएई के शासकों ने रिसीव नहीं की थी, उसी समय सऊदी क्राउन प्रिंस के पास पुतिन की कॉल आती है और दोनों के बीच दो घंटे बात होती है। अमेरिकी ने सऊदी अरब को धमकाने के लिए जब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री को सऊदी अरब भेजा तो उसके जवाब में सऊदी अरब ने सीरिया के राष्ट्रपति को यूएई बुलाकर शानदार वेलकम किया। जानकारी के मुताबिक सीरिया के राष्ट्रपति रमजान के महीने में सऊदी अरब भी जाने वाले हैं। साथ ही चीन के राष्ट्रपति भी ईद के बाद सऊदी अरब का दौरा करने वाले हैं। पाकिस्तान में दो दिन का इस्लामिक देशों का सम्मेलन जारी है। इस सम्मेलन में सत्तावन मुस्लिम देशों के विदेश मंत्रियों के अलावा चीन के विदेश मंत्री भी शामिल हुए हैं। ज्ञात रहे कि चीन यूक्रेन की जंग में रूस के साथ खुलकर खड़ा है। सऊदी अरब भी पुतिन के साथ है, फिलहाल पाकिस्तान भी रूस के साथ है और अमेरिका यूरोप के खिलाफ है। इस्लामिक देशों के दो साल पहले हुए सम्मेलन में उस समय भारत की विदेश मंत्री रही सुषमा स्वराज शामिल हुई थी। पाकिस्तान के तमाम विरोध के बावजूद सऊदी अरब ने भारत को बुलाया था। भारत सरकार ने जब कश्मीर से 370 और 35 ए समाप्त किया, तब सऊदी अरब ने पाकिस्तान के कहने पर बावजूद कश्मीर पर कोई बयान नहीं दिया था, बल्कि कहा था कि कश्मीर इस्लामिक देशों का मुद्दा नहीं है, बल्कि ये भारत और पाकिस्तान का अपना मामला है। पाकिस्तान कश्मीर के मसले को इस्लामिक देशों का मसला ना बनाए। वहीं इस वक्त पाकिस्तान में जारी इस्लामिक देशों के सम्मेलन में एक तरफ पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान ख़ान ने कश्मीर मसले पर बोलते हुए कहा कि भारत कश्मीर में युद्ध का अपराध कर रहा है, वो कश्मीर की डेमोग्राफी बदलने के लिए भारत के अन्य हिस्सों से हिंदुओं को लाकर कश्मीर में बसा रहा है। तो कश्मीर मसले पर बोलते हुए सऊदी अरब के विदेश मंत्री ने कहा, भारत ने कश्मीर में जो 370 और 35 ए समाप्त किया है वो स्वीकार नहीं किया जाएगा। इन तस्वीरों को खासतौर पर सामने रखा जा रहा है, जहां एक तरफ दो साल पहले जब कश्मीर से 370 हटाई गई थी तब सऊदी अरब कहां खड़ा था और आज सऊदी अरब ने भी साफ शब्दों में कह दिया कि 370 और 35 ए बिल्कुल भी मंजूर नहीं किया जाएगा, जिसके चलते चीन भी इस बैठक में शामिल हुआ और चीन ने भी कश्मीर के मुद्दे पर अपनी राय रखी। और जब ओआईसी की बैठक में चीन का आना जाना शुरू हो गया है तो यकीनन सी बात है कश्मीर के मुद्दे पर इंटरनेशनल लेवल पर प्रेशर झेलना पड़ेगा मोदी हुकूमत को। आने वाला वक्त बताएगा कि ओआईसी की जो दो दिवसीय बैठक पाकिस्तान में हुई है वो कितनी कारगर साबित होगी, पर तस्वीरें तो ये बयां कर रही हैं कि इंटरनेशनल लेवल पर कश्मीर के मुद्दे पर अब मोदी सरकार की घेराबंदी भी शुरू हो चुकी है। मैं ऐसी ही खबरों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।